तो ब्रेक के बाद एक बार फिर से स्वागत है आपका anaadi TV में। और देखिए, आज पहले चरण का मतदान शुरू हो चुका है और सुबह से ही तमाम जो मतदाता है वो अपने मताधिकार का प्रयोग कर रहे हैं। 21 राज्यों की 102 सीटों पर मतदान जारी है। ऐसे में उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड में अब तक मतदान प्रतिशत कितना हुआ है उसकी जानकारी भी हम आप तक पहुंचा देते हैं। हमारे साथ में हमारे सहयोगी अभिषेक जुड़े हुए जो इसकी जानकारी देंगे। तो चलिए आपको सीधे ले चलते हैं नेक्स्ट स्टूडियो की ओर। जी अभिषेक।
शुक्रिया अनुपमा, काफी ज्यादा एक्साइटमेंट देखने को मिल रहा है जो मतदाता आज वोट करने के लिए पहुंच रहे हैं। तो आंकड़े में आपको इस वक्त दिखा रहा है स्क्रीन पर। उत्तर प्रदेश की अगर बात करें तो सैंतालीस दशमलव चवालीस प्रतिशत तक अभी तक के जो आंकड़े निकलकर सामने आए हैं, वोटिंग हो रही है, लाइन कतार में लोग लगे हुए हैं। और अगर आपको बता दें कि कुल आठ सीटों पर अभी जो है मतदान प्रतिशत आप देख रहे हैं, उसमें बिजनौर में खासतौर से आपको बता दें पैंतालीस दशमलव सत्तर प्रतिशत तक अभी तक मतदान हुआ है।
जी
ये वोटिंग प्रतिशत में काफी ज्यादा महत्वपूर्ण रूप से सबसे आगे चल रहे हैं। उसके अलावा कैराना अड़तालीस दशमलव बयानवे प्रतिशत मतदान यहां पर हुआ है। उसके अलावा मुरादाबाद छियालीस दशमलव अट्ठाईस प्रतिशत तक वोटिंग यहां पर हुई। उसके अलावा मुजफ्फरनगर में पैंतालीस दशमलव अठारह प्रतिशत तक मतदान यहां पर देखने को मिला है। वहीं अगर बात करें नगीना सीट की तो यहां पर अड़तालीस दशमलव पंद्रह प्रतिशत वोटिंग हुई है। उसके अलावा पीलीभीत में।
तो बहुत शुक्रिया अभिषेक तमाम जानकारी हम तक पहुंचाने के लिए। तो देखिए, हमारे सहयोगी हमारे साथ में जुड़े थे जिन्होंने ये जानकारी दी कि उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड में किस प्रकार से अब तक वोटिंग प्रतिशत हुआ है और काफी अच्छा वोटिंग प्रतिशत है। देखिए, लेकिन अभी भी काफी ज्यादा समय है। अगर आपके क्षेत्र में चुनाव चल रहा है, वोटिंग चल रही है, तो अपने घर से बाहर निकलिए, अपने मताधिकार का प्रयोग करिए, क्योंकि आज एक वोट भी बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये सिर्फ प्रत्याशी के भाग्य का फैसला नहीं है बल्कि यहाँ पर आम जनता के भाग्य का भी फैसला है। अगर आप सही सरकार चुनते हैं, सही प्रत्याशी चुनते हैं, तो कहीं ना कहीं वो आपके क्षेत्र में विकास करेगा और वो तमाम जो ऐसे दावे किए हैं, मुद्दे जो थे, उसे कहीं ना कहीं यहाँ पर पूरा करता हुआ भी नजर आएगा। ऐसे में जरूरी हो जाता है कि अपने मताधिकार का प्रयोग करें, क्योंकि आज लोकतंत्र का महापर्व है और 2024 के लोकसभा चुनाव का पहला चरण है, जहां देश भर के 21 ऐसे राज्य हैं जहां पर 102 सीटों पर मतदान लगातार जारी है। तो सुबह सात बजे से इसकी शुरुआत हो चुकी है और जहां पर नक्सल प्रभावित क्षेत्र है वहां पर देखिए पांच बजे तक वोटिंग होगी और उसके साथ ही जो अन्य क्षेत्र है, जो अन्य लोकसभा सीटें है, वहां पर भी वोटिंग होने वाली है आगे चल के। तो लगातार हर एक अपडेट anaadi TV के माध्यम से हम आप तक पहुंचा रहे हैं। ऐसे में जरूरी हो जाता है कि अपने मताधिकार का प्रयोग करें। अलग-अलग तस्वीरें भी हमने आपको दिखाई जहां पर युवा, जो युवा है वो भी अपने मताधिकार का प्रयोग कर रहे हैं, उसके साथ ही साथ जो बुजुर्ग है वो भी मतदान केंद्र पहुंच रहे हैं और खूबसूरत सी तस्वीरें भी लगातार लोकतंत्र की सामने आई थी, जहां पर हमने देखा कि किस प्रकार से दुल्हा दुल्हन थे वो भी अपने मताधिकार का प्रयोग करने के लिए पहुंचे थे। और वो कहा जाता है कि बाद में जलपान, सबसे पहले मतदान, तो इसी को ही तमाम जो मतदाता है वो फॉलो करते हुए भी नजर आ रहे हैं। और हर एक अपडेट हम आपको पहुंचा रहे हैं जहां पर उत्तराखंड की पांच लोकसभा सीटें ऐसी है जहाँ पर मतदान जारी है। तो वहीं पर अगर बात कर ली जाए मध्य प्रदेश की, तो मध्य प्रदेश की छह लोकसभा सीटें हैं जहाँ पर मतदान जारी है, यानी कि मध्य प्रदेश में आज छह सांसदों के भाग्य का फैसला मध्य प्रदेश वासी करने वाले हैं। तो चलिए उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड का क्या है हाल, अब तक कितना वोटिंग प्रतिशत है, इसकी जानकारी ले लेते हैं। अभिषेक हमारे सहयोगी सेकंड स्टूडियो में मौजूद है। जी अभिषेक, बताएँ।
शुक्रिया अनुपमा। तो जैसा कि हम देख रहे हैं कि प्रथम चरण के मतदान है, खासतौर से उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड। उत्तराखंड में प्रथम चरण के मतदान है, तो सबसे पहले नजर डाल देते हैं उत्तर प्रदेश में, जहां हम बात कर रहे हैं अभी तक सैंतालीस दशमलव चवालीस प्रतिशत तक वोटिंग हो चुकी है। और उसके अलावा बात करें कुल आठ सीटों पर प्रथम चरण में उत्तर प्रदेश में मतदान हो रहा है। जो आंकड़े हम आपको इस वक्त दिखा रहे हैं आपके टेलीविजन स्क्रीन पर, इस वक्त आप देख रहे हैं खासतौर से उत्तर प्रदेश में अभी तक सैंतालीस दशमलव चवालीस प्रतिशत वोटिंग हुई है। साढ़े तीन बजे तक के ये आंकड़े अभी तक निकलकर सामने आए हैं। उसके अलावा अगर आपको बता दें तो इन इसमें खासतौर से प्रथम चरण में कुल आठ सीटों पर जो है वोटिंग हुई है। इसमें अगर हम देखें तो बिजनौर में पैंतालीस दशमलव सत्तर प्रतिशत अभी तक मतदान हुआ है। उसके अलावा बात करें कैराना की हॉट सीट, यहां से अड़तालीस दशमलव बयानवे प्रतिशत की वोटिंग यहां देखने को मिली है। और साथ ही साथ मुरादाबाद हॉट सीट, यहां पर छियालीस दशमलव अट्ठाईस प्रतिशत अभी तक वोटिंग हुई है। प्रथम चरण के मतदान में कुल आठ सीटों में सबसे प्रमुख सीटों में से एक है जहां पर अभी तक मतदान प्रतिशत जो है छियालीस तक पहुंचा है। मुजफ्फरनगर में पैंतालीस दशमलव अठारह प्रतिशत वोटिंग हुई है। वहीं अगर बात करें नगीना की, तो यहां पर अड़तालीस दशमलव पंद्रह प्रतिशत का वोट परसेंटेज अभी देखने को मिल रहा है। मतदाताओं में अभी भी लाइन में लोग लगे हुए हैं, जैसा कि जानकारी निकलकर सामने आ रही है। वही बात करें पीलीभीत की, उत्तर प्रदेश की दक्षिण पश्चिम की यह हॉट सीट, जहां पर अभी जो जानकारी मिल रही है उनचास दशमलव छह प्रतिशत वोट परसेंट हमें देखने को मिल रहा है। वही उसके अलावा अगर बात करें रामपुर की, तो यहां पर वोट परसेंटेज सरप्राइजिंगली थोड़ा कम है, बयालीस दशमलव सतहत्तर प्रतिशत यहां वोट परसेंट जो है वो देखने को मिल रहा है। उसके अलावा अगर हम सहारनपुर की बात करें तो यहां पर वोट परसेंट काफी अच्छा है, फिलहाल के लिए तिरपन दशमलव इकतीस प्रतिशत का वोट प्रतिशत हमें यहां पर देखने को मिल रहा है। उत्तर प्रदेश के प्रथम चरण की कुल आठ सीटों पर जहां हम बात कर रहे हैं दक्षिण पश्चिम की, जहां पर फिलहाल देखा जाए तो चार सीटों पर जो है मतदाताओं का रुझान काफी अच्छा देखने को मिला है, लेकिन बाकी कुछ सीटों पर पिछली बार के मुकाबले वोट प्रतिशत थोड़ा कम है। आने वाले कुछ देर बाद ऐसा माना जा रहा है कि इस वोट प्रतिशत में और भी ज़्यादा बढ़ोतरी देखने को मिल सकती है। खासतौर से जैसा कि हम देख रहे हैं उत्तर प्रदेश में काफ़ी गर्मी का मौसम है, सुबह के समय में काफ़ी तेज़ी देखने को मिली थी वोट प्रतिशत में, लेकिन अब शाम तक ऐसा माना जा रहा है कि इस वोट प्रतिशत में और भी ज़्यादा बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। जाहिर तौर पर कौतूहल का माहौल है कि अगर वोट प्रतिशत बढ़ता है तो ये कहीं ना कहीं किसके लिए फ़ायदेमंद हो सकता है, क्योंकि ज़्यादातर अगर देखा जाए तो ये मुस्लिम डोमिनेटिंग काफ़ी सारी सीट्स हैं जहां पर काफ़ी सारे फैक्टर्स हैं जो डिपेंड करते हैं इस बात पर।
कि अगर वोट प्रतिशत यहाँ बढ़ता है तो मामला यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा चुनौतीपूर्ण हो सकता है, क्योंकि माना जा रहा है कि इस बार जो 80 सीट का टारगेट लेकर बीजेपी उतरी है, अगर इन सीटों पर वोट प्रतिशत बढ़ता है तो कहीं ना कहीं ये चुनाव काफ़ी रोमांचक होता नजर आएगा उत्तर प्रदेश में। तो ये देखने वाली बात होगी कि वोट प्रतिशत कहां तक जाता है, क्योंकि कई सीटों पर यह मुकाबला त्रिकोणीय होता नजर आ रहा है। तो आठ सीटों पर प्रथम चरण के नतीजे हम आपको बता रहे हैं। चलिए अब आगे बढ़ेंगे और नजर डालेंगे उत्तराखंड में भी। उत्तराखंड में भी प्रथम चरण में तमाम पांच सीटों पर इस बार मतदान हो रहे हैं। पैंतालीस दशमलव बासठ प्रतिशत टोटल वोट अभी तक पड़े हैं। पांच सीटों की हम बात कर रहे हैं, प्रथम चरण में पांचों सीटों पर मतदान हो रहे हैं, लेकिन यहां पर वोट प्रतिशत जो है खासतौर से बात करें अल्मोड़ा की, तो अल्मोड़ा में अड़तीस दशमलव तिरतालीस परसेंट ही वोट परसेंट है, जो आ, कह सकते हैं क्योंकि यहाँ पर पहाड़ी क्षेत्रों में आमतौर पर वोट प्रतिशत काफ़ी कम देखने को मिलता है और फिलहाल भी कुछ खास अच्छे नंबर्स निकलकर फिलहाल सामने नहीं आ रहे हैं। वहीं अगर बात करें पौड़ी की, तो पौड़ी में बयालीस दशमलव इक्कीस बयालीस दशमलव बारह प्रतिशत अभी तक वोट पड़ा है। ये काफ़ी अच्छे वोट परसेंटेज हैं अगर हम गौर करें तो, क्योंकि इन क्षेत्रों में काफ़ी ज़्यादा कम वोट पड़ते हैं। खासतौर से युवा वोटर्स पर इस बार इलेक्शन कमीशन ने काफ़ी ज़्यादा मेहनत करी है और काफ़ी ज़्यादा इस पर ध्यान दिया गया है कि युवा वोटर्स जो है वो उत्साह दिखाए। उसके बाद अगर हरिद्वार की अगर हम बात करें तो हरिद्वार में उनचास दशमलव बासठ प्रतिशत वोट पड़ा है। आपको बता दें प्रीडोमिनेटली ये बीजेपी की डोमिनेंट सीटों में से एक है जहां पर काफ़ी अच्छा जो है रिस्पांस अभी तक मतदाताओं का देखने को मिल रहा है। नैनीताल उनचास दशमलव चौरानवे प्रतिशत सीट है, ये भी बीजेपी की डोमिनेटिंग सीटों में से एक मानी जाती है जहां पर सबसे अच्छा वोट परसेंटेज अभी अगर हरिद्वार उत्तराखंड की पांचों सीटों पर देखें तो देखने को मिल रहा है। उसके बाद आते हैं टिहरी गढ़वाल पर, वहां पर भी शानदार अभी तक कह सकते हैं वोट परसेंट देखने को मिल रहा है चवालीस दशमलव पांच प्रतिशत। अब वैसे माना जा रहा है कि वे ये वोट परसेंटेज में अभी दस से पंद्रह प्रतिशत की और बढ़ोतरी देखने को मिल सकती है, लेकिन खैर ये बाद में ही स्पष्ट हो पाएगा कि क्या इस बार जो प्रदर्शन है उत्तराखंड में वोट परसेंटेज का वो पिछले चुनाव से बेहतर रहता है या नहीं। Thank you Anupama.
जी बिल्कुल अभिषेक, बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी हम तक पहुंचाने के लिए। तो देखिए, वोटिंग प्रतिशत बता रहे थे उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश में, जहां पर उत्तर प्रदेश की बात कर ली जाए तो सहारनपुर में तिरपन दशमलव तीन प्रतिशत, यानी कि बहुत ज्यादा वोटिंग प्रतिशत यहाँ पर है।
अरे नहीं, मुझे लगा कि
उत्तराखंड की बात कर ली जाए तो नैनीताल में उनचास प्रतिशत वोटिंग यहाँ पर देखने को मिली है, यानी कि ये वो दो क्षेत्र है जहां पर उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा वोटिंग हुई है।
अरे मुझे लगा वो स्विच करेंगे तो मैं बोलूंगा।
तो कहीं ना कहीं जो निर्वाचन आयोग की ओर से लगातार प्रयास किया गया था कि ज्यादा से ज्यादा जो मतदाता है वो अपने मताधिकार का प्रयोग करे, उन्हें मतदान के प्रति जागरूक भी किया जा रहा था निर्वाचन आयोग की ओर से, और बीजेपी की ओर से भी एक अभियान छेड़ा गया था जिसमें यह कहा गया था कि तमाम जो मतदाता है उन्हें कार्यकर्ता फोन करके ये एहसास दिलाइए कि देखिए आज मतदान है और अपने मताधिकार का प्रयोग जरूर करें। तो इस प्रकार का प्रयास चाहे पार्टी के द्वारा कर, करने की बात करें या फिर निर्वाचन आयोग के द्वारा करने की बात करें, और इसके साथ ही तमाम जो युवा है वो भी नुक्कड़ नाटक के जरिए जगह जगह पर प्रचार प्रसार कर रहे थे ताकि वो भी अपने मताधिकार का प्रयोग कर सके। तमाम ऐसे मुद्दे हैं जो कि मतदाताओं के जहन में है, ऐसे में anaadi TV के माध्यम से आपसे यही गुजारिश है कि अगर आपके क्षेत्र में मतदान हो रहा है तो अपने घर के बाहर निकलिए और मतदान केंद्र तक पहुंचिए। और उसके साथ ही अगर किसी भी प्रकार की शिकायत अगर आपको देखने को मिलती है या फिर आप किसी से शिकायत करना चाहते हैं तो आप निर्वाचन आयोग से चुनाव संबंधित शिकायत भी कर सकते हैं, क्योंकि सिर्फ मतदान के साथ ही साथ आपको यहाँ पर शिकायत करने की बात भी निर्वाचन आयोग की ओर से कही गई है कि अगर किसी प्रकार की कोई घटना आप देखते हैं तो उस पर यहाँ पर शिकायत भी कर सकते हैं। फिलहाल यहाँ पर रुकते एक छोटे से ब्रेक के लिए, जल्द हाजिर होते हैं। देखते रहिए anaadi TV.